Hello friend, welcome to my channel. आस्तीन का डिज़ाइन बनाने के लिए जो आपका आस्तीन का साइज़ है वो साइज़ आपको कपड़े पे ऐसे लाइन अप कर लेना है। आस्तीन की लंबाई आपको चौदह इंच लेना है और आस्तीन की चौड़ाई आप अपने साइज़ के अनुसार लेंगे। तो ये देखिए फ्रेंड, कपड़े पे इस तरीके से आपको लाइन अप कर लेना है। लाइन अप करने के बाद ये देखिए फ्रेंड, यहाँ पर आपको एक्स्ट्रा कपड़ा लेना है। ये देखिए, आपको साढ़े सात इंच एक्स्ट्रा कपड़ा लेना है। आस्तीन के कपड़े में इस तरीके से आप एक्स्ट्रा कपड़ा लेंगे। यहाँ से हम पाँच इंच की चौड़ाई नापकर ऐसे टिक लगाएँगे। अब स्केल की सहायता से इसे लाइन अप कर लेंगे। ये देखिए, यहाँ पर हमने लाइन अप कर लिया है। अब हल्का सा यहाँ पर फ्रेंड, ये देखिए तिरछी में ऐसे लाइन अप करेंगे। अब हम कपड़े को ऐसे घुमा लेंगे। फिर यहाँ पर हम तिरछी में दो इंच की लंबाई नापकर टिक लगाएँगे और इसे ऐसे लाइन अप कर लेंगे। बिल्कुल इसी तरीके से आपको भी लाइन अप करना है। ऐसे लाइन अप करने के बाद फ्रेंड, अब हम इसकी कटिंग करेंगे। तो कटिंग की स्टार्टिंग हम यहाँ से करेंगे। अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके घंटे को बजाकर आल का ऑप्शन सेलेक्ट करें। तो ये देखिए फ्रेंड, डिज़ाइन के साथ हमने आस्तीन की कटिंग कर ली है। ऊपर की साइड में हमारा डिज़ाइन का ये पैटर्न है और नीचे की साइड में हमारा आस्तीन का कपड़ा है। अब हम इसे ओपन करेंगे और यहाँ नीचे की साइड से हमें कपड़े को ऐसे फोल्ड करना है और एक बराबर में सीधी सिलाई चला लेनी है। इस लाइन को कंप्लीट करते हुए यहाँ से हम धागे को कट कर लेंगे। धागे को कट करने के बाद अब हम बीच में से कपड़े को ऐसे फोल्ड करेंगे। अब हम बीच में से कपड़े को दो भागों में कट कर लेंगे। कपड़े को दो भागों में कट करने के बाद अब हम यहाँ से छः पॉइंट की चौड़ाई नापेंगे, छः पॉइंट की। ऐसे टिक लगाकर यहाँ से एक बराबर में सीधी सिलाई चला लेंगे। तो ये देखिए हमारी ये लाइन कंप्लीट हो चली है। यहाँ से धागे को कट करके कपड़े को ओपन करेंगे। तो ये देखिए कपड़े को आपको ऐसे ओपन करना है। बीच में जो सिला हुआ कपड़ा है इसे दोनों साइड से ऐसे फोल्ड करेंगे। ये देखिए इसे अच्छे से दोनों साइड से ऐसे फोल्ड कर लेंगे। अब हम यहाँ से कपड़े को हल्का सा अंदर की तरफ फोल्ड करके इसके ऊपर एक बराबर में सीधी सिलाई चला लेंगे।
कपड़े को फोल्ड करते समय इस बात का ध्यान रखें, फोल्ड किया हुआ कपड़ा एक साइज़ में होना चाहिए, कहीं पतला और कहीं चौड़ा नहीं होना चाहिए। अब हम यहाँ से धागे को कट कर लेंगे। बिल्कुल इसी तरीके से हम दूसरे साइड से भी कपड़े को फोल्ड करके सिलाई कर लेंगे। यहाँ से हम धागे को कट कर लेंगे। तो फ्रेंड, दोनों साइड में हमने कपड़े को फोल्ड करके एक बराबर में सीधी सिलाई चला ली है। अब हम कपड़े को सीधा करेंगे। तो ये देखिए, कपड़े को ऐसे सीधा कर लेना है और चकोर शेप में कटा हुआ कपड़ा लेंगे, जिसकी लंबाई और चौड़ाई दोनों तीन इंच है। कपड़े को हमें ऐसे फोल्ड करके डिजाइन बनाना है। इस डिजाइन को हम यहाँ नीचे की साइड में ऐसे लगाएँगे। ये देखिए, बीच में सीधी सिलाई चला लेनी है। बिल्कुल इसी तरीके से हमें दूसरे कपड़े को भी फोल्ड करना है और यहाँ पर लगाना है। हम ऐसे चार डिजाइन बनाकर यहाँ पर लगाएँगे और इसके ऊपर सिलाई चला लेंगे। तो ये देखिए फ्रेंड, हमारी ये लाइन कंप्लीट हो चली है। हमने ऐसी चार डिजाइन बना ली है। यहाँ से धागे को कट कर लेंगे। अब हमें किनारे के साइड से एक्स्ट्रा कपड़े को कट करना है। तो ये देखिए, एक्स्ट्रा कपड़े को ऐसे कट कर लेंगे। ये देखिए, हमने परफेक्ट शेप में एक्स्ट्रा कपड़े को कट कर लिया है। अब हमें डिजाइन में डोरी को लगाना है। तो डोरी फ्रेंड, ये जो बीच वाला हमने कपड़े को फोल्ड किया है, इसमें हमें डोरी को लगाना है। तो ये देखिए, सेफ्टी पिन की मदद से या किसी भी नोकीली चीज़ की सहायता से हम यहाँ पर डोरी को ऐसे अंदर की तरफ डाल देंगे। बीच में जो हमने कपड़े को फोल्ड किया था, उसी कपड़े के अंदर हमें डोरी को ऐसे डालना है। अगर आपको डोरी बनाने नहीं आती है तो इसकी लिंक हमने डिस्क्रिप्शन में दी है। कपड़े के एक साइड में हमने डोरी को डाल लिया है। अब जो हमने दूसरे साइड में कपड़े को फोल्ड किया था, उसमें भी हम डोरी को डाल लेंगे। तो ये देखिए, हमने दो डोरी को डाल लिया है कपड़े में। अब हमें क्या करना है फ्रेंड, यहाँ पर हमें डोरी को अच्छे से लॉक कर देना है। धागे को और एक्स्ट्रा डोरी को कट कर लेंगे। अब हम यहाँ से छोटे-छोटे साइज में चूनट बनाएंगे। एकदम छोटे-छोटे साइज में चूनट बनाना है। इस तरीके से आप इस डिज़ाइन को इजी स्टेप में तैयार कर सकती हैं। तो ये देखिए फ्रेंड, एक साइड में हमने ऐसी चूनट बना ली है। अब हम यहाँ से धागे को कट कर लेंगे। बिल्कुल इसी तरीके से हमें दूसरे साइड में भी चूनट बना लेना है।
अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं और रोज़ाना एक नई डिज़ाइन की वीडियो देखना चाहते हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके घंटे को बजाकर आल का ऑप्शन सेलेक्ट करें, जिससे हमारी नेक्स्ट वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। तो ये देखिए फ्रेंड, दोनों साइड में हमने चूनट बनाकर तैयार कर लिया है। अब जो हमारा बीच वाला डोरी है, इसे हमें टाइटली ऐसे खींचना है। और ये देखिए ऊपर की साइड में कुछ इस तरीके से आपका चूनट का डिज़ाइन बनकर तैयार होगा। ये देखिए सारे चूनट को आपको अच्छे से परफेक्ट शेप में ऊपर की तरफ ऐसे बैठा लेना है। ये बहुत ही सिंपल सा तरीका है इस डिज़ाइन को तैयार करने का। अब आप अपने हिसाब से डोरी की लंबाई नापकर एक्स्ट्रा डोरी को कट कर लेंगे। डोरी में हमें फुलैना लगाना है तो एक छोटे से कपड़े में हम डोरी को ऐसे लगाकर सिलाई कर लेंगे। अब हम यहाँ से एक्स्ट्रा कपड़े को सीधा करके कट कर लेंगे। बिल्कुल इसी तरीके से हमें दूसरे डोरी में भी फुलैना लगा लेना है। यहाँ से एक्स्ट्रा कपड़े को कट कर लेंगे। अब जो फ्रेंड हमारा ये वाला डिज़ाइन है, इस डिज़ाइन को हमें ऐसे फोल्ड करके सीधा करना है। इन सारे डिज़ाइन को हमें सुई धागा की मदद से अच्छे से कपड़े में ज्वाइंट कर देना है और इसमें हमें बीच-बीच में मोती को लगा लेना है। तो ये देखिए हमने बीच-बीच में मोती को लगा लिया है सुई धागा की मदद से। अब इस डिज़ाइन की फ्रेंड आस्तीन के शेप में सिलाई करेंगे। तो ये देखिए कपड़े को ऐसे फोल्ड करके हम इसके ऊपर सिलाई चला लेंगे। जो आपका साइज है वो साइज नापते हुए आपको सिलाई कर लेनी है। अब हम डिज़ाइन को सीधा करेंगे। तो ये देखिए फ्रेंड, डिज़ाइन को सीधा करने पे हमारे डिज़ाइन का लुक कुछ इस तरीके का आएगा, लेकिन प्रॉपर लुक आपको तभी दिखेगा जब इस डिज़ाइन को मैं आपको पहन के दिखाऊंगी। तो ये देखिए डिज़ाइन को जब आप पहनेंगे तो कुछ इस तरीके का आपका डिज़ाइन दिखेगा। तो आपको ये डिज़ाइन कैसी लगी हमें कमेंट में ज़रूर बताएं। Thanks for.